Sheltered का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sheltered का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे शेल्टर किया गया हो या जो शेल्टर किया जा चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Sheltered कह सकते हैं। इसके अलावा Sheltered जो है वो शेल्टर का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि शेल्टर की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Sheltered. और शेल्टर का अर्थ होता है आश्रय लेना या आश्रय देना, शरण लेना, छिपना, छिपाना, बचाना, रक्षा करना, पनाह देना या पनाह लेना या सहायता करना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने अपनी छतरी के नीचे शरण ली तो आप कहेंगे he sheltered beneath his umbrella, he sheltered beneath his umbrella. या अगर आप ये कहना चाहें कि हमने पेड़ों के नीचे शरण ली तो आप कहेंगे we sheltered under the trees, we sheltered under the trees.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।